जया बचन ने अमिताब बचन के सामने रेखा को थपर क्यों मारा था? जया बचन नहीं चाहती थी कि अमिताब और रेखा साथ काम करें. एक पत्नी होने के नाते जया बचन जितना बरदाश कर सकती थी उन्होंने किया, लेकिन फिर एक समय ऐसा भी आया जब जया अपनी तरफ से हर मुम्किन कोशिश करने लगी कि अमिताब रेखा के साथ काम न करें. ये उस समय की बात है जब प्रोड्यूसर तीतो तोनी रेखा और अमिताब को लेकर फिल्म राम बलराम बनाने जा रहे थे. जया और तीतो के अच्छे संबंध थे इसलिए जया को जब इस बारे में पता चला, तो उन्होंने तीतो से रेखा की जगय फिल्म में जीनत अमान को कास्ट करने के लिए कहा. तीतो ने जया की बात मान ली और रेखा को फिल्म से बाहर कर दिया. रेखा को जब ये बात पता चली तो उन्होंने फिल्म के दाइरेक्टर विजय आनन्द से बात की और फिल्म में काम करने की इच्छा जताई विजय ने रेखा से कहा कि इसके लिए उन्हें फिल्म के प्रोड्यूसर तीतो से बात करनी परेगी इसके बाद रेखा ने फिल्म के प्रोड्यूसर तीतो के सामने ऐसा ओफर रखा कि वो रेखा को मना नहीं कर सके रेखा ने प्रोड्यूसर तीतो से कहा कि वो इस फिल्म में बिना पैसे लिए काम करेंगी प्रोड्यूसर तीतो मान गए और फिल्म रेखा को मिल गई रेखा और अमिताब के साथ राम बलराम फिल्म की शोटिंग शुरू हो गई जया को जब इस बात का पता चला कि रेखा फिल्म में फ्री में काम कर रही है तो उनसे ये बात बरदाश्क नहीं हुई फिर एक दिन जया चुपचाब अमिताब को बताए बिना फिल्म के सेथ पर पहुँच दी वहाँ पर जब जया ने रेखा और अमिताब को एक साथ प्राइवेट में बात करते देखा तो उनसे ये बरदाश्क नहीं हुआ और जया ने सेथ पर सब के सामने रेखा के गाल पर ये सब इतना अचानक हो गया कि अमिताब को समझ नहीं आया कि वो उस समय क्या प्रतिक्रिया दे वो चुपचाब से छोड़ कर घर चले गए